इमाचल परदेश के पूरव सीएम शांता कुमार की पतनी संतो शैलजा का निदन हो गया है स्वरगी संतो शैलजा के निदन पर शोक प्यकत करते हुए सीएम जैराम ठाकुर पालमपुर आ रहे हैं सीएमो कांगडा गुरुदर्शन गुपता ने बताया कि उन्हें जिला परशाशन के योड़ से सूचना मिली है कि सीएम जैराम ठाकुर पूरव सीएम सांता कुमार की बतनी संतो शैलजा के निदन पर शोक प्यकत करने पालमपुर आ रहे हैं सीएम क्रिशी विशो पिदेला पालमपुर के हेलिपैड में पहुंचेंगे सीएम के आगमन को लेकर कोबिट के जो भी प्रोटोकाल है उनका कडाई से पालन किया जाएगा लेकिन हर संबब परियास के बापजूत उनका नीधन हो गया सीएमों ने बताया कि बाहरत सिरकार के प्रोटोकाल के तहट पालमपुर में उनका अंतिम जन्सकार किया गया जिसमें उनके परिवार्स तदस्यों की ही आनुमती परदान की गई थी जो अनफॉर्चनेटली मेडम संतूर शैलजा जो 83 एर्स की थी पूरव मुख्यमंत्री मानिय शान्या शान्तागवाजी की धर्मपतनी थी वो 24 तारीक से शाम से कोबिड बीमारी की वहासे टांडा मेडिकल कॉलेज में दाखिल थी बर्सक प्यास से उनके बावजूद उनको नहीं बिचाया जा सका और सुबह आज सुबह चार बज़ के पंदरा मिन्ट पे उनका निदन हो गया और निदन के बाद जो गौर्वर्मेंट आफ इंडिया की तरफ से प्रक्साइब कोबिड प्रोटोकॉल है उसको पूरी तरह फॉलो करते हुए उनका जो अंतिम संस्कार जो है पालंपर में संपन हुआ है उनके परिवार के सदस्यों के सिवाए बड़ी लिम्टिड था जेला प्रसाशनिस को देख रहा था बड़ी सारी कोईरीज थी कि और लोग भी सामिन होना जाते थे पर प्रसाशन द्वारा सिर्फ चिनित ही लोगों को ही उसमें शामिल होने की अनुमती दी गई हाँ मैडम के साथ उनको डायपटीज की बिमारी थी और हाइपरटेंशन की बिमारी थी और एज उनके 83 थी इस वज़ा से इनको मर्मिल्टिज के वकारण उनकर लिए अभी हमें सूचना में लिए जिला प्रसाशन की तरफ से कि शाहिद महाननी मुख्यमंत्री जी भी पर्टो कॉल है उसका कड़ाई से पालंग किया जाए यूनिवर्स्टी हैली पैड में एग्रिकल्च यूनिवर्स्टी के हैली पैड में आने की सूचना है